Hello everyone, I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूं राजस्थान प्राथमिक और उच्च प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में। जैसा कि शायद आप लोगों को पता होगा कि राजस्थान सरकार ने प्राथमिक शिक्षक भर्ती और उच्च प्राथमिक शिक्षक भर्ती में कुछ बदलाव किए हैं। पहले आपकी जो प्राथमिक शिक्षक भर्ती और उच्च प्राथमिक शिक्षक भर्ती जो reet के प्राप्तांकों के आधार पर केवल होती थी, उसमें थोड़ा संशोधित किया गया है। और इसके अलावा आपका जो reet की जो वैलिडिटी है वो आजीवन कर दी गई है। पहले वो केवल आपका एक एग्जाम तक होती थी, आपने एग्जाम दिया, ठीक है, और उसके बाद आपकी भर्ती हुई, उसमें आपका reet के अकॉर्डिंग आपकी मेरिट बनती थी और बस आपके reet का काम खत्म। फिर आपकी फिर से reet का एग्जाम होगा, फिर से भर्ती आएगी, ठीक है। बट अब आप एक बार reet देंगे और वो आपकी लाइफ टाइम वैलिड हो जाएगा। अब आपको बार बार reet एग्जाम देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो एक तो होगी reet की वैलिडिटी से रिलेटेड, और अब जो भी आपकी भर्तियाँ हुआ करेंगी वो reet के माध्यम से नहीं हुआ करेंगी। अब उसके लिए आपको यूपी की तरह, जैसे यूपी में आपका यूपी टेट होता है, उसके बाद आपकी सुपर टेट जो आपका भर्ती का एग्जाम होता है वो होता है, तो सेम उसी तरह आपको पहले reet का एग्ज़ाम देना है, वो क्वालिफाई करने के बाद आपको जो है एक और एग्ज़ाम देना होगा भर्ती से रिलेटेड, ठीक है। बट पहले आपको हर बार reet का एग्ज़ाम देना होता था, अब आपको reet का एग्ज़ाम एक ही बार देना है, ठीक है। आप नंबर बढ़ाने के लिए बार बार दे सकते हैं और वही आपका एक बार देने के बाद वो आपका आजीवन वैलिड रहेगा, ठीक है। तो हम देख लेते हैं कि क्या क्या बदलाव हुए हैं और इस नए बदलाव के अलावा अब आपका क्या प्रोसेस है, अब किस तरीके से आपका एग्ज़ाम होगा, कितने नंबर का एग्ज़ाम होगा और क्या आपका Syllabus है, ठीक है। तो ये नोटिफिकेशन है जो संशोधन आपका हुआ तो उसके अकॉर्डिंग, तो इसमें आपका ये तो एक तो आपका है ये कि इसकी जो वैधता है वो आजीवन कर दी गई है, ठीक है। इसके अलावा अब जो आपकी भर्ती प्रतियोगिता एक नए सिरे से होगी, तो इसका हम आगे और देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए, इसमें आपका देखिए प्रतियोगी परीक्षा आयोजित कर प्राप्तांकों की मेरिट के आधार पर किया जाएगा, ठीक है। तो इसमें संशोधन करके भी कर दिया गया है कि reet के बाद एक और एग्जाम होगा, ठीक है, और उसके प्राप्तांकों के आधार पर आपकी जो है मेरिट बनेगी। जैसे आपकी reet की बनती थी सेम आप समझ लो, मतलब ऐसा समझ लो आपका एक एग्जाम और आ गया reet के अलावा, ठीक है। टेट सुपर टेट आप इसको बोल सकते हैं, ठीक है। और इसमें आपका एकेडमिक का कुछ भी नहीं है कि आपका एकेडमिक जुड़ेगा या नहीं जुड़ेगा, ठीक है। तो अभी तक ये जो नोटिफिकेशन है इसके अकॉर्डिंग हम मान सकते हैं कि एकेडमिक आपका नहीं जुड़ेगा, ठीक है। आपकी जो भर्ती होगी वो केवल और केवल जो आपका सुपर टेट का एग्जाम होगा, सुपर reet बोल सकते हैं आप इसको, उसके आधार पर आपकी भर्ती होगी, ठीक है। और reet की वैधता आजीवन है, ठीक है। तो आपको अब दो एग्जाम देने होंगे, एक reet का और reet के बाद आपको देना पड़ेगा जो भी आपका सुपर reet या सुपर टेट का एग्जाम होगा, ठीक है। और एक सबसे बड़ी कन्फ्यूजन ये है कि क्या आपका सी टेट एलिजिबल होगा, क्योंकि जब आपका यूपी में आपका जो सुपर टेट का एग्जाम होता है, यूपी एस टेट जिसको हम बोलते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे आपका जो है सी टेट वाले एलिजिबल होते हैं, ठीक है।
और क्या यही पैटर्न अब reet में भी लागू होगा, राजस्थान में भी, क्या वो भी जो है सी टेट को एलिजिबल करेंगे? तो इस विषय में देखो, इस नोटिफिकेशन में तो ऐसा कुछ लिखा हुआ नहीं है, तो बाकी चीज़ें अब तभी क्लियर होंगी जब आपकी भर्ती का नोटिफिकेशन आ पाएगा, ठीक है। तो ये कहना भी जल्दबाजी है कि सी टेट शामिल होगा या नहीं होगा, ठीक है। ये चीज़ तो आपकी बाद में क्लियर होंगी। अब हम देख लेते हैं कि क्या नया पैटर्न है और क्या Syllabus है, ठीक है। तो ये आपका नया पैटर्न है, इसमें आपका देखो तीन सौ अंकों का पेपर होगा, ठीक है। reet का आपका बस डेढ़ सौ अंकों का ही होता है, ठीक है। एक आपका पेपर होगा और इसमें आपका समय होगा ढाई घंटा, ठीक है। मतलब आपका तीन सौ प्रश्न, तीन सौ आपके अंक होंगे और ढाई का घंटे का पेपर होगा और आपके इसमें आपके एक सौ पचास प्रश्न होंगे, ठीक है। तो एक सौ पचास प्रश्न तीन सौ अंक, मतलब आपका हर एक क्वेश्चन क्या होगा, दो अंक का होगा, ठीक है। और इसमें आपका ढाई घंटे का टाइम हो गया, मतलब आपका जो समय है वो एक सौ पचास मिनट है, ठीक है। तो एक सौ पचास प्रश्न, एक सौ पचास मिनट का टाइम, दो अंक का हर एक क्वेश्चन और आपके टोटल तीन सौ अंक का, ठीक है। और इसमें आपकी निगेटिव मार्किंग का भी प्रावधान किया गया, तो आपका एक तिहाई अंक जो है काट दिया जाएगा निगेटिव मार्किंग का, ठीक है। जबकि आपका reet में ऐसा कुछ भी नहीं है, reet में आपकी निगेटिव मार्किंग नहीं होती है, ठीक है। तो इस अब आपका reet के बारे क्वालिफाइंग एग्जाम रह गया। अब reet में आपको बस पास करना है नाइन्टी और एट्टी टू के अकॉर्डिंग, ठीक है। बस आप पास हो जाइए, बाकी अब reet का कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है। अब जो भी आपका होगा वो मेन एग्जाम से आपकी मेरिट बनेगी, ठीक है। तो इसमें आपका एक तिहाई काटा जाएगा, तो अगर आप दो दो अंक का एक तिहाई निकालेंगे तो वो आपका बैठेगा जीरो दशमलव छः सात, ठीक है। तो जीरो दशमलव छः सात की इसमें होगी निगेटिव मार्किंग। अब हम बाकी देख लेते हैं अलग अलग Syllabus क्या है। तो ये आपका है एक से पाँच तक के लिए, मतलब ये आपका है प्राइमरी का, ठीक है। राजस्थान का भौगोलिक, ऐतिहासिक और सांस्कृतिक ज्ञान, ये आपका नब्बे नंबर का आएगा। राजस्थान का सामान्य ज्ञान, शैक्षिक परिदृश्य और ये आपका निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिनियम और सामयिक विषय, ठीक है। ये आपके आएंगे नब्बे अंक के। इस फिर आपका ये विद्यालय विषय और इसमें आपका ये शैक्षणिक रीति विज्ञान। विद्यालय विषय में तो आपका आ जाएगा जो आपके फैक्चुअल चीज़ें हैं, ठीक है। और आपका जो शैक्षणिक रीति विज्ञान में आएगा आपका पैडागोजी से रिलेटेड, ठीक है, जो आपकी टीचिंग स्किल्स हैं उससे रिलेटेड। तो हिंदी आपकी इसमें दस अंक, अंग्रेजी दस अंक, गणित दस अंक, सामान्य विज्ञान दस अंक, सामाजिक अध्ययन दस अंक, ठीक है। ये अंक दे रखे। अगर हम इसको क्वेश्चंस में करेंगे तो ये आपके हो जाएंगे पैंतालीस क्वेश्चन इसके आएंगे और पैंतालीस क्वेश्चन इसके आएंगे, पैंतालीस पैंतालीस नब्बे होगा टोटल, ठीक है। तो ये पाँच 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 पाँच, ठीक है, क्योंकि इसमें ये अंक दे रखे हैं, क्योंकि आपका एक क्वेश्चन दो अंक का होगा तो ये आधा कर लो आप, ठीक है। तो ये आपके पैंतालीस पैंतालीस, ये पाँच पाँच पाँच। ऐसे इसमें आपका हिंदी दस आठ अंक, ये अंग्रेजी आठ अंक, गणित आठ अंक, सामान्य विज्ञान भी आठ अंक, सामाजिक अध्ययन आठ अंक, ठीक है। तो आठ आठ अंक से आपके हो जाएंगे चार चार क्वेश्चन, ठीक है। तो चार चार क्वेश्चन आपके ये टीचिंग स्किल्स के आ जाएंगे सब में, ठीक है।
फिर आपका है ये शैक्षणिक मनोविज्ञान, ये आपका बीस अंक का है, तो बीस अंक से इसके आपके क्वेश्चन हो जाएंगे दस। ये आपका है सूचना तकनीकी, ये आपका है दस अंक का, तो इसमें क्या आपके हो जाएंगे पाँच क्वेश्चन, ठीक है। तो पैंतालीस पैंतालीस क्वेश्चन ये, पाँच पाँच ये, चार चार ये, दस क्वेश्चन ये, ठीक है, और पाँच क्वेश्चन ये, टोटल आपके क्वेश्चन हो जाएंगे एक सौ पचास और अंक आपके हो जाएंगे तीन सौ, ठीक है। और आपका जो कठिनाई का स्तर रहने वाला है वो है माध्यमिक स्तर तक का, मतलब आपका ट्वेल्थ तक का, ठीक है, प्राइमरी के लिए। अब हम उच्च प्राथमिक का देख लेते हैं, तो कक्षा छः से आठ तक के लिए इसमें आपका राजस्थान का भौगोलिक इतिहास सत्तर अंक, ठीक है, सत्तर अंक का आपको हो जाएगा पैंतीस क्वेश्चन। राजस्थान का सामान्य ज्ञान, शैक्षिक परिदृश्य, और ये आपका सेम ही टॉपिक है जैसा आपके प्राइमरी में था, ये आपका साठ अंक, तो ये आपके हो जाएंगे तीस क्वेश्चन। संबंधित विषय का विद्यालय का संबंधित विद्यालय विषय का ज्ञान, ठीक है, तो ये आपके हो जाएंगे एक सौ बीस अंक, तो ये आपके हो जाएंगे साठ क्वेश्चन। इसमें आपका आ जाएगा जो भी आप स्ट्रीम से बिलोंग करते हैं, आप साइंस स्ट्रीम से बिलोंग करते हैं तो आपका मैथ और साइंस, अगर आप आर्ट स्ट्रीम से बिलोंग करते हैं तो आपका हिस्ट्री ज्योग्राफी वगैरह, ठीक है। शैक्षणिक रीति विज्ञान, ये आपकी पैडागोगी होगी, बीस अंक मतलब दस क्वेश्चन। शैक्षणिक मनोविज्ञान साइकोलॉजी बीस अंक मतलब दस क्वेश्चन। सूचना तकनीकी दस अंक मतलब पाँच क्वेश्चन, ठीक है। तो इस तरीके से आपके हो गए टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन और ये आपका तीन सौ अंक। इसका आपका जो स्तर रहने वाला है कठिनाई का, वो स्नातक स्तर रहने वाला, मतलब ग्रेजुएशन का, ठीक है। तो ये तो था reet का पूरा नया पैटर्न कि अब आपको केवल reet का जो एग्ज़ाम देना है वो बार बार देने की ज़रूरत नहीं है, बस एक ही बार आप दीजिए उसको, बस आपको क्वालिफाई करना है बयासी या नब्बे मार्क्स जो भी आपकी कैटेगरी में उसके अकॉर्डिंग। इसके आपकी कोई भी मेरिट नहीं बनेगी। इस एग्ज़ाम को पास करने के बाद, क्वालिफाई करने के बाद आपको एक और एग्ज़ाम देना होगा जिसको आप सुपर reet बोल सकते हैं या इसको आप सुपर टेट बोल सकते हैं, ठीक है, सुपर reet बोल सकते हैं इसको आप, ठीक है। ये जो आपका एग्ज़ाम होगा तीन सौ अंक का, इसके मार्क्स से आपकी मेरिट बनेगी और उसके बेस पे आपका क्या है सिलेक्शन होगा, ठीक है। और इसमें आपका नेगेटिव मार्किंग का भी उन्होंने कर रखा है, जबकि आपका reet का नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, ठीक है। तो I hope Rajasthan प्राथमिक शिक्षक भर्ती और उच्च प्राथमिक शिक्षक भर्ती में जो चेंजेज हुए हैं उसको रिलेटेड आपके जो भी डाउट्स थे सब क्लियर हो गए होंगे।